ओ भाई मारो मुझे मारो।
सिर्फ पाँच घंटे में। जी हाँ दोस्तों, सिर्फ पाँच घंटे में मेरे चैनल का मोनोटाइजेशन सक्सेसफुली ऑन हो चुका है। लेकिन ये ऐसे नहीं हुआ। इसके लिए मैंने कुछ Monotization Apply karne se pahle कुछ चेंज किए थे अपने चैनल पर, वीडियोस पर कुछ सुधार किए थे, कौन से ट्रिक मैंने अपनाई थी, सब कुछ इस Video में बताने वाला हूँ। तो Video को पूरा कंप्लीट देखना, बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। अगर Video को पूरा कंप्लीट देखते हो और वही चीज़ आप भी फॉलो करते हो जो जो मैं इस Video में बताने वाला हूँ और जो मैंने खुद अपने चैनल पर Follow किया, जो सिर्फ पाँच घंटे में मेरा चैनल मोनोटाइजेशन ऑन हो गया। तो अगर आप भी इन ट्रिक्स को फॉलो करते हैं, आप भी यही चीज़ें करते हैं, तो आपका भी चैनल पाँच घंटे में या पाँच घंटे से कम में ही आपका भी चैनल मोनोटाइजेशन ऑन हो जाएगा। तो कौन सी ट्रिक है, क्या मैंने तरीका अपनाया जिससे कि मेरा इतना जल्दी चैनल मोनोटाइजेशन ऑन हो गया, सब कुछ इस Video में कंप्लीट बताने वाला हूं। तो नमस्कार दोस्तों, तो मैं विनोद राजपूत बहुत बहुत स्वागत करता हूं vk technical bhaiya में। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, जब मैंने YouTube channel start किया था तब मुझे बिल्कुल भी कुछ नहीं पता था, यूट्यूब के बारे में ज़्यादा कुछ नहीं पता था, लेकिन सिर्फ एक बात पता थी कि यहाँ पर एक हज़ार सब्सक्राइबर्स और चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम कंप्लीट करना है, तभी यहाँ पर आपका चैनल मोनोटाइजेशन ऑन होता है और यहाँ पर कुछ पैसे आने लगते हैं, आपका चैनल मोनोटाइजेशन ऑन हो जाता है। इसी तरह से मैंने भी यूट्यूब पर Video बनाना स्टार्ट किया और यूट्यूब की मर्जी हुई तो यूट्यूब ने यहाँ पर एक Video मेरा धीरे धीरे से रैंक कर दिया और उसमें फाइनली सत्तर हज़ार प्लस व्यूज़ हो गए थे और वहाँ पर मेरा वॉच टाइम भी फाइनली कंप्लीट ही होने वाले था। लेकिन पता नहीं यूट्यूब ने उस Video को फिर से रिव्यू किया और उस Video को ये बोलते हुए डिलीट कर दिया कि ये Video यूट्यूब पॉलिसी का उल्लंघन कर रही है, यूट्यूब पॉलिसी को फॉलो नहीं कर रही है। तो उस Video को डिलीट होने के बाद मेरे चैनल पर पच्चीस सौ घंटे का वॉच टाइम कम हो गया था, जिस वजह से मेरा चैनल मोनोटाइजेशन ऑन नहीं हो पाया। उसके बाद मैंने फिर से मेहनत करी, यूट्यूब ने फिर से मेरा एक Video वायरल किया, फिर से यूट्यूब में एक Video को रैंक कर दिया और उसमें एक लाख प्लस व्यूज़ हो चुके हैं। और यहाँ पर मेरा उस Video के रैंक होने के बाद, उस Video पर एक लाख व्यूज़ आने के बाद फाइनली एक हज़ार सब्सक्राइबर्स और चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम फाइनली कंप्लीट हो गया। उसके बाद अब मुझे अपना चैनल रिव्यू में भेजना था, लेकिन चैनल रिव्यू में भेजना थोड़ा कठिन वर्क होता है, थोड़ा रिस्क का काम होता है, इसलिए मैंने यूट्यूब पर चैनल को रिव्यू में भेजने से पहले सबसे पहले कई सारे यूट्यूब पर Video देखे कि रिव्यू में भेजने का सही तरीका क्या होता है। तो मैंने जितने भी Video देखे सब में यहाँ पर उनका मोनोटाइजेशन ऑन होने में कम से कम पाँच दिन, छः दिन या चौदह दिन या फिर एक महीने का टाइम लग रहा था। किसी का भी चैनल पाँच दिन से पहले मोनोटाइजेशन ऑन नहीं हुआ। लेकिन वहीं पर मैंने एक Video और देखा जिसमें किसी ने बताया कि अगर आप मोनोटाइजेशन भेजने से पहले, मोनोटाइजेशन अब भेजने से पहले अगर आप अपने चैनल को खुद रिव्यू करते हो, कुछ चेंज करते हो, कुछ ट्रिक्स अपनाते हो, तो आपका चैनल पाँच दिन से पहले ही मोनोटाइजेशन ऑन हो जाता है। और उसी को, उसी की बातों को फॉलो करते हुए मैंने अपने यूट्यूब पर मोनोटाइजेशन अप्लाई करने से पहले कुछ चेंज किए, कुछ वीडियोस पर चेंज किए, कुछ ट्रिक को फॉलो किया, जिसकी वजह से या उसके बाद ही मैंने अपने चैनल को अंडर रिव्यू में भेजा। तो उसके बाद सबसे पहले तो मेरा जो गूगल एडसेंस होता है उसमें भी लोगों को कम से कम पाँच से छः घंटे का टाइम लगता है, लेकिन मुझे सिर्फ और सिर्फ तैंतालीस मिनट लगा था। सिर्फ तैंतालीस मिनट में ही मेरा गूगल एडसेंस डन हो गया था, डन लेकर आ गया था। उसके बाद जब मैंने मोनोटाइजेशन पर जब गूगल एडसेंस डन हो जाता है उसके बाद ऑटोमेटिक ही आपका चैनल अंडर रिव्यू में चला जाता है। तो मेरा भी चैनल अंडर रिव्यू में जा चुका था। जैसे जब अंडर रिव्यू में पहुंचा तब वहां पर सिर्फ दस बज रहे थे। दस बजे मेरा चैनल अंडर रिव्यू में जा चुका था। उसके बाद मैंने सोचा कि चलो तीन से चार दिन बाद या पाँच दिन बाद मैं देखूँगा कि क्या मेरा चैनल मोनोटाइजेशन ऑन हुआ या नहीं हुआ। लेकिन मैंने जैसे ही शाम को अपना YouTube channel ओपन किया तो तीन बजकर तीन बजे कुछ करीब ओपन किया तो यहाँ पर मेरे पास मैसेज आ चुका था कि कंग्रेचुलेसन, आपके चैनल पर मोनोटाइजेशन ऑन हो चुका है। तो दस बजे यहाँ पर मेरा अंडर रिव्यू में गया था और उसी समय तीन बजे मेरा पर अंडर रिव्यू से वापस आ गया था, सक्सेसफुली मोनोटाइजेशन ऑन हो गया था। मतलब कि दस बजे से तीन बजे तक सिर्फ और सिर्फ पाँच घंटे का टाइम लगा था और मेरा सक्सेसफुली चैनल मोनोटाइजेशन हो गया था। लेकिन अभी सभी को पता है कि किसी का भी पाँच दिन से या कम से कम तीन दिन तो लगते हैं सभी को, तभी उसका चैनल मोनोटाइजेशन ऑन होता है। लेकिन मैंने कुछ ट्रिक्स को फॉलो किया जिसकी वजह से सिर्फ पाँच घंटे में मेरा चैनल मोनोटाइजेशन ऑन हो गया। तो कौन सी ट्रिक फॉलो की, चलिए मैं एक एक करके आपको बताता हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले मैंने अपने चैनल पर रिव्यू किया और मैंने देखा कि जो मुझे लग रहा था कि जो भी वीडियो YouTube monetization के थोड़ा सा खिलाफ है, पॉलिसी का उल्लंघन कर रही हैं, सबसे पहले तो मैंने उन वीडियोस के डिस्क्रिप्शन पर डिस्क्लेमर लगाया। डिस्क्लेमर आप जानते होंगे कि डिस्क्लेमर लगाने से ये हो जाता है कि अगर आपने वीडियो को बना दिया है तो किस पर्पज़ से बनाया, आपका वीडियो बनाने का मकसद क्या है। अगर आप डायरेक्टली ऐसे ही रहने देते हैं और वो यूट्यूब पॉलिसी का उल्लंघन करते हैं, यूट्यूब पॉलिसी के खिलाफ होती है, तो यूट्यूब उस वीडियो की वजह से आपका चैनल मोनोटाइजेशन ऑन नहीं करता है। लेकिन अगर आप डिस्क्लेमर लगा देते हैं तो यूट्यूब को लगता है कि हाँ किस पर्पज़ से बनाई गई है वीडियो, तो उसके लिए आपके वीडियो को कुछ नहीं होता और आपका चैनल सक्सेसफुली मोनोटाइजेशन ऑन हो जाता है। तो इसलिए आपको अगर लगता है, आपको लगता है कि जो वीडियो आपके चैनल पर है और वो यूट्यूब के पॉलिसी के खिलाफ है थोड़ा बहुत, आपको उस पर डिस्क्लेमर ज़रूर लगाना। तो सबसे पहले ट्रिक मैंने ये फॉलो की, हर वीडियोस पर मैंने जो मुझे लग रहे थे कि यूट्यूब के नियम को फॉलो नहीं कर रही हैं उन पर सबसे पहले मैंने डिस्क्लेमर लगाया और उसके बाद ही अपना चैनल अंडर रिव्यू में भेजा। उसके बाद मैंने दूसरा काम क्या, क्या किया, चलो बताता हूँ। जितने भी मेरे चैनल पर प्राइवेट वीडियो थी सबसे पहले मैंने उन प्राइवेट वीडियो को हटा दिया, क्योंकि जब भी चैनल अंडर रिव्यू में जाता है तो वो आपका चैनल जितना ज़्यादा फ्रेश होता है, जितना ज़्यादा क्लियर होता है, उतना ही कम आपका मोनोटाइजेशन ऑन होने लगता है। इसलिए मैंने सोचा कि प्राइवेट वीडियो है ही, इसका कोई मतलब नहीं है और प्राइवेट वीडियो का वॉच टाइम भी नहीं ऐड होता, आप सबको पता होगा। इसलिए मैंने सबसे पहले प्राइवेट वीडियो को सबसे पहले वहाँ से हटा दिया, अपने चैनल से रिमूव कर दिया। और कई लोग ये भी सोचते हैं कि अगर चैनल पर कॉपीराइट आया हुआ है, किसी वीडियो पर कॉपीराइट आया हुआ है, तो क्या चैनल मोनोटाइजेशन ऑन होने में कोई दिक्कत हो सकती है? तो यहाँ पर बिल्कुल भी आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके चैनल के किसी भी वीडियो पर कॉपीराइट आया हुआ है तो कॉपीराइट दो ही प्रकार से आता है, या तो आपने बैकग्राउंड में किसी का म्यूजिक यूज किया होगा या फिर आपने किसी की क्लिप यूज कर ली होगी, किसी का वीडियो यूज कर लिया होगा, तभी आपके पास कॉपीराइट आता है। तो कॉपीराइट अगर वीडियो में आ गया है तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पर बहुत ही आसानी से आप अपने वीडियोज़ के कॉपीराइट को हटा सकते हैं और आपका वीडियो भी बचा रहेगा। कई लोग सोचते हैं कि कॉपीराइट की वजह से वीडियो को हटा देते हैं क्योंकि चैनल मोनोटाइजेशन ऑन होने में काफ़ी दिक्कत हो सकती है, लेकिन यहाँ पर आपको वीडियो बिल्कुल भी नहीं डिलीट करना, वीडियो बिल्कुल भी नहीं हटाना, आपको यहाँ पर कॉपीराइट को ही हटा देना है और आपका वीडियो सेफ रहेगा। तो कॉपीराइट वीडियो से वीडियो से कॉपीराइट कैसे हटा हटाना है, सिंपल तरीका क्या होता है, इसके लिए मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ।
अभी अभी तक आपने अगर नहीं देखा तो इस वीडियो को आई बटन से जाकर ज़रूर देख लेना, मैंने फुल डिटेल में बताया है कि आप वीडियो से कॉपीराइट क्लेम को कैसे हटा सकते हैं। उसके बाद मैंने तीसरी चेंज जो अपने चैनल पर किया, तीसरा रिव्यू जो मैंने चैनल पर किया, तो तीसरा यहाँ पर मैंने स्पैम को, सभी स्पैम को डिलीट किया। स्पैम का मतलब जब भी आपके चैनल पर आप वाई टी स्टूडियो पर ऑल कमेंट्स पर जाते हैं तो कुछ कमेंट्स ऐसे भी होते हैं जो लाइकली स्पैम कमेंट होते हैं। जैसे कि अगर किसी ने आपकी वीडियोस पर लिंक वगैरह भेज दी, कुछ ऐसे शब्द भेज दिए जो यूट्यूब पर बार बार रिपीट होते हैं, यूट्यूब के खिलाफ होते हैं, तो वो सारे के सारे likely spam. Sorry guys, light चली गई तो मुझे इस दूसरे बैकग्राउंड पर आना पड़ा क्योंकि वो बैकग्राउंड सिर्फ लाइट पर ही वर्क कर रहा था। तो मैं कहाँ पर था कि लाइकली स्पैम कमेंट, अगर आपकी वीडियोस पर कोई गलत कमेंट कर देता है या ऐसे एक वर्ड लिख देता है जो यूट्यूब के खिलाफ होते हैं या कोई लिंक पोस्ट कर देता है, तो ऐसे कमेंट लाइकली स्पैम कमेंट होते हैं। अगर आपको लाइकली स्पैम कमेंट के बारे में फुल इन्फॉर्मेशन लेनी है तो इसका मैं फुल डिटेल वीडियो बनाया हुआ है जिसमें बहुत अच्छे से बताया है लाइकली स्पैम कमेंट क्या होते हैं, कैसे आते हैं और इसका चैनल पर क्या इफेक्ट पड़ता है, सब कुछ आप इसके बारे में जान सकते हैं। आई बटन पर आपको लिंक मिल जाएगी, सब कुछ मैंने बताया हुआ है, वहाँ से जाकर आप ज़रूर देखना। तो आपको सबसे पहले लाइकली स्पैम कमेंट अपने सारे चैनल से हटा देना है। जब आप अपने वाई टी स्टूडियो खोलते हैं, सारे कमेंट्स ओपन करते हैं, तो सबसे नीचे जो आपको ऑप्शन दिखता है उस पर अगर क्लिक करते हैं तो वहाँ पर जितने भी लाइकली स्पैम कमेंट होते हैं सबको आपको वहाँ से बारी बारी करके सबको हटा देना है। आपको बिल्कुल चैनल अपना फ्रेश कर देना है। उसके बाद यहाँ पर जो अगला पॉइंट है कि अगर आपके वीडियोस पर कहीं भी टाइटल, टैग, डिस्क्रिप्शन, कहीं भी अगर आपके वीडियोस पर फ्री वर्ड का यूज किया गया है तो सबसे पहले आपको उसको चेंज कर देना। आपको कहीं भी टाइटल, टैग, डिस्क्रिप्शन, यहाँ तक कि थंबनेल पर भी आपको कहीं भी फ्री वर्ड को यूज़ नहीं करना। और साथ ही साथ डाउनलोड को भी आपको, डाउनलोड वर्ड को भी आपको कहीं भी यूज़ नहीं करना। टाइटल, टैग, डिस्क्रिप्शन, थंबनेल कहीं भी आपको डाउनलोड लिख करके कहीं भी नहीं रखना। आपको फ्री और डाउनलोड इन दोनों वर्ड्स को से आपको ज़रूर बचना चाहिए। अगर इन दोनों वर्ड्स का आप ख्याल कर लेते हैं और इन दोनों वर्ड्स को आप अपने चैनल से, अपने वीडियोस से हटा देते हैं तो आपका चैनल फ्रेश हो जाता है, आपका चैनल बहुत ही जल्दी मोनेटाइजेशन ऑन हो जाता है। तो अब मैं आपको लास्ट में सबसे मेन पॉइंट बताता हूँ जो कि आपको बहुत ही ज़रूरी ध्यान देना है। यहाँ पर आपको किसी भी वीडियोस के डिस्क्रिप्शन पर अगर आपने किसी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन का लिंक दिया हुआ है, वो चाहे यूट्यूब के ख़िलाफ़ हो या यूट्यूब के कैटेगरी का ही हो, लेकिन अगर आपने किसी भी वीडियो पर डिस्क्रिप्शन पर अगर आपने लिंक दे रखी है तो सबसे पहले आपको इस लिंक को रिमूव कर देना। भले ही आप मोनेटाइजेशन ऑन होने के बाद उसको फिर से आप लिंक दे सकते हैं, लेकिन मोनेटाइजेशन अप्लाई करने से पहले आपको किसी भी वीडियोस पर कहीं भी आपको लिंक नहीं रखना, हर जगह से आपको लिंक को रिमूव कर देना है। तो अगर इन सब चीज़ों का आप भी ध्यान देते हैं तो हंड्रेड एंड वन परसेंट मैं कह सकता हूँ कि आपका ही चैनल मेरे ही जैसे पाँच घंटे में या और ही कम समय में आपका मोनेटाइजेशन हो सकता है। और लोगों को एक एक महीने का जहाँ पर टाइम लगता है वहीं पर आपको सिर्फ एक दिन भी नहीं, पूरा पूरा आपको पाँच घंटे में ही आपका चैनल मोनेटाइजेशन ऑन हो जाएगा। क्योंकि मैंने भी यही चीज़ें करी हैं और मैं खुद आपके सामने लाइव एग्जाम्पल हूँ। मैंने दस बजे अप्लाई किया और तीन बजे मेरा चैनल वापस हो गया, सक्सेसफुल मोनेटाइजेशन ऑन हो गया। तो आप भी ऐसा ही करिए, ताकि आपका भी चैनल बहुत ही जल्दी से मोनोटाइजेशन ऑन हो जाए। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ उन दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना जो अपना चैनल मोनोटाइजेशन के लिए अप्लाई करने वाले हैं। तो फिर मिलता हूँ मैं किसी दूसरे वीडियो पर कुछ अगली जानकारी के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद।
<laughs>